नमो नारायण, जय महाकाल, Jai Maa Baglamukhi. सभी मेरे दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है और मैं आशा करता हूं आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, आपकी आध्यात्मिक उन्नति आगे बढ़ रही होगी। आज के मेरे वीडियो का टॉपिक है घर में धन आने के गुप्त संकेत। देखिए, धन संबंधित होता है आपके ज्ञान से, कुछ लोग ज्ञान से धन कमाते हैं। धन संबंधित होता है आपकी चालाकियों से, कुछ लोग अपनी चालाकी से, धूर्तता से भी धन कमाते हैं। धन संबंधित होता है आपके अपनी मेहनत से, कुछ लोग मेहनत करके भी धन कमा लेते हैं। और धन संबंधित होता है आपके दिमाग से भी, कुछ लोग कंप्यूटर का दिमाग लगा के, अपने सोच के दिमाग से, स्किल से, एनालिटिकल स्किल से पैसे को अर्न करते हैं। तरीका चाहे जो भी हो, गलत सही, इसका इस वीडियो से कोई लेना नहीं है। बात यहां धन की हो रही है। धन इस कलयुग में हर इंसान के लिए जरूरत का एक विषय है। मुझे भी आप तभी सुनेंगे जब आपके पास समय होगा, धन होगा। कोई भी इंसान निर्धन होगा वो मुझे इस रूप में सुनेगा या कथाओं को इस रूप में सुनेगा कि एक ना एक दिन उसके पास धन हो। और जो भी इंसान इस समय इस वीडियो को सुन रहा है वो भी इतना धनवान है कि उसने अपने मोबाइल के लिए रिचार्ज करवाया है। तो धन हर जगह में मौजूद रहता है। कई लोग पूजा पाठ करते हैं, साधनाएं करते हैं और हमेशा उनके दिमाग में एक चीज चलती है कि मेरे पास कब धन आएगा, मैं कब धनवान होऊंगी या होऊंगा, मेरा अच्छा समय कब आएगा, मेरा बुरा समय बहुत ज्यादा चल रहा है। हर इंसान एक विश्वास के साथ, एक आस्था के साथ ishwar के पास आता है, विश्वास रखता है कि मेरा अच्छा समय भी आएगा। कई ऐसे कारण हो सकते हैं जिसकी वजह से आपका बुरा समय चल रहा है, चाहे वो पिछले जन्म का हो या इस जन्म का हो। कई ऐसे संकेत हो सकते हैं जिससे आप जान सकते हैं कि ये अब आपका अच्छा समय है और या फिर आने वाला है। तो अपने इस वीडियो के माध्यम से मैं पांच आपको ऐसे संकेत बता रहा हूं जिससे आप जान सकते हैं कि अब आपके घर में भी धन आने वाला है। ये divya shaktiयों के संकेत होते हैं। सबसे पहला संकेत, अगर आपको बछड़े को दूध पिलाती हुई गाय या पानी से भरा हुआ मटका जाता हुआ दिखाई दे जाता है तो यह काम बनने का संकेत होता है और यह संकेत दर्शाता है कि घर में धन आने वाला है।
दूसरा पॉइंट, अगर सपने में झाड़ू, हाथी, नेवला, शंख, छिपकली, सितारा, उल्लू, घड़ा या सुराही, सांप या गुलाब का फूल दिखाई दे तो समझ लो आपका बैंक बैलेंस बढ़ने वाला है। नंबर थ्री, घर में अचानक काली चींटियों का झुंड दिखे तो समझ ले मां लक्ष्मी घर में आने वाली हैं, ये उनका संकेत है। नंबर फोर, अगर आपकी दाईं हथेली पर लगातार खुजली हो रही हो तो आपके हाथ बहुत धन आने वाला है। नंबर फाइव और सबसे आखिरी, ये इस वीडियो का संकेत है, दिव्य शक्तियों का संकेत है कि अगर कुत्ता मुंह में रोटी या फिर रोटी के अलावा कोई शाकाहारी चीज, देखिए ध्यान से सुनिए, शाकाहारी चीज, यहां मांसाहार की बात नहीं हो रही, शाकाहारी चीज दबाकर दौड़ता दिख जाए तो ये भी पैसा आने का संकेत होता है। ये बहुत अच्छे संकेत हैं। ऐसे बहुत सारे संकेत और भी होते हैं, लेकिन इस वीडियो में मैंने मेन मेन संकेत आपको बताए हैं। अगर ये वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को आप शेयर करें और इस चैनल को प्रमोट करें। जिन लोगों ने बेल नोटिफिकेशन नहीं दबाई है वो लोग भी दबाएं, ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। अभी के लिए आप सभी लोग खुश रहें, स्वस्थ रहें और आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो। नमो नारायण, जय महाकाल, जय मां बगलामुखी।